पौराणिक कथाएं जिनमें बसा है हमारी सनातन संस्कृति का सार, दिव्य कथाओं के भक्ति रस का मूल आधार। ARYAVART, भारत का स्वाभिमान। सब्सक्राइब करें। आप सभी को ARYAVART परिवार की तरफ से दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। दीपावली महालक्ष्मी की पौराणिक कथा। भारत के गौरवशाली इतिहास का एक अहम हिस्सा इसके त्योहारों का रहा है। भारतीय त्योहारों की शान दीपावली का भी कुछ ऐसा ही अलग इतिहास रहा है। यूं तो भारत में दीपावली के बारे में किसी को बताने की जरूरत नहीं, लेकिन फिर भी आज की युवा पीढ़ी को इसके इतिहास के बारे में जानना अवश्य चाहिए कि आखिर क्यों हम दीपावली मनाते हैं। भगवान राम का आगमन। अमावस्या को भगवान श्री राम रावण का वध करके अयोध्या वापस आए थे। उनके आगमन की खुशियों से पूरी अयोध्या नगरी अमावस्या की काली रात में घी के दियों के प्रकाश से जगमगा उठी थी। VAMAN रूप। इसी दिन भगवान VISHNU ने VAMAN रूप में महादानी राजा बलि के दान की परीक्षा ली थी। इस रोज भगवान गणेश, माता LAKSHMI व माता सरस्वती की पूजा करना पूरे वर्ष के लिए मंगलकारी सिद्ध होता है। दीपावली के दिन दक्षिणावर्ती शंख का पूजन अत्यंत शुभ माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस शंख की उत्पत्ति समुद्र मंथन से हुई है। शंख पूजन से LAKSHMI जी प्रसन्न होती हैं। इस दिन शंख पर अनामिका उंगली से पीला चंदन लगाकर पीले पुष्प अर्पित करके और पीले रंग के नैवेद्य का ही भोग लगाना चाहिए। इससे परिवार में स्वास्थ्य और समृद्धि बनी रहती है। दीपावली कथा। एक बार सनत कुमार ने ऋषि मुनियों से कहा, महानुभाव, कार्तिक की अमावस्या को प्रातःकाल स्नान करके भक्तिपूर्वक पितर तथा देव पूजन करना चाहिए। उस दिन रोगी तथा बालक के अतिरिक्त किसी अन्य व्यक्ति को भोजन नहीं करना चाहिए। सायंकाल विधि पूर्वक LAKSHMI का मंडप बनाकर उसे फूल, पत्ते, तोरण, ध्वजा और पताका आदि से सुसज्जित करना चाहिए। अन्य देवी देवताओं सहित LAKSHMI का षडोपचार पूजन करना चाहिए।
पूजनोपरांत परिक्रमा करनी चाहिए। मुनीश्वरों ने पूछा, LAKSHMI पूजन के साथ अन्य देवी देवताओं के पूजन का क्या कारण है? सुनत कुमार जी बोले, LAKSHMI जी समस्त देवी देवताओं के साथ राजा बलि के यहां बंधक थीं। तब आज के ही दिन भगवान VISHNU ने उन सब को कैद से छुड़ाया था। बंधन मुक्त होते ही सब देवता LAKSHMI जी के साथ जाकर क्षीर सागर में सो गए। इसलिए अब हमें अपने अपने घरों में उनके शयन का ऐसा प्रबंध करना चाहिए कि वे क्षीर सागर की ओर न जाकर स्वच्छ स्थान और कोमल शैया पाकर यहीं विश्राम करें। जो लोग LAKSHMI जी के स्वागत की तैयारियां उत्साह पूर्वक करते हैं, उनको छोड़कर वे कहीं भी नहीं जाती। रात्रि के समय LAKSHMI जी का आवाहन और विधि पूर्वक पूजन करके उन्हें विविध प्रकार के मिष्ठान का नैवेद्य अर्पण करना चाहिए। दीप जलाने चाहिए। दीपों को सर्वानिष्ट निवृत्ति हेतु अपने मस्तक पर घुमाकर चौराहे या शमशान में रखना चाहिए। प्राचीन दंत कथाओं के अनुसार बहुत पहले एक साहूकार था। उसकी बेटी प्रतिदिन पीपल पर जल चढ़ाने जाती थी। पीपल पर LAKSHMI जी का वास था। एक दिन LAKSHMI जी ने साहूकार की बेटी से कहा, तुम मेरी सहेली बन जाओ। उसने LAKSHMI जी से कहा, मैं कल अपने माता पिता से पूछकर उत्तर दूंगी। पिता को जब बेटी ने बताया कि पीपल पर एक स्त्री मुझे अपनी सहेली बनाना चाहती है, पिताश्री ने हां कर दी। दूसरे दिन साहूकार की बेटी ने सहेली बनना स्वीकार कर लिया। एक दिन LAKSHMI जी साहूकार की बेटी को अपने घर ले गईं। LAKSHMI जी ने उसे ओढ़ने के लिए शाल दुशाला दिया तथा सोने की बनी चौकी पर बैठाया। सोने की थाली में उसे अनेक प्रकार के व्यंजन खाने को दिए। जब साहूकार की बेटी खा पीकर अपने घर को लौटने लगी तो LAKSHMI जी बोली, तुम मुझे अपने घर कब बुला रही हो? पहले सेठ की पुत्री ने आनाकानी की, परंतु फिर तैयार हो गई। घर जाकर वह रूठ कर बैठ गई। सेठ बोला, तुम LAKSHMI जी को घर आने का निमंत्रण दे आई हो और स्वयं उदास बैठी हो। तब उसकी बेटी बोली, LAKSHMI जी ने तो मुझे इतना दिया और बहुत सुंदर भोजन कराया, मैं उन्हें किस प्रकार खिलाऊंगी? हमारे घर में तो उसकी अपेक्षा कुछ भी नहीं है। तब सेठ ने कहा, जो अपने से बनेगा वही खातिर कर देंगे। तू फौरन गोबर मिट्टी से चौका लगाकर सफाई कर दे, चौमुखा दीपक बनाकर LAKSHMI जी का नाम लेकर बैठ जा। उसी समय एक चील किसी रानी का नौलखा हार उसके पास डाल गई। साहूकार की बेटी ने उस हार को बेचकर सोने की चौकी, सोने का थाल, शाल दुशाला और अनेक प्रकार के भोजन की तैयारी कर ली। थोड़ी देर बाद गणेश जी और LAKSHMI जी उसके घर पर आए। साहूकार की बेटी ने बैठने के लिए सोने की चौकी दी। LAKSHMI ने बैठने को बहुत मना किया और कहा कि इस पर तो राजा रानी बैठते हैं। तब सेठ की बेटी ने LAKSHMI जी को जबरदस्ती चौकी पर बैठा दिया। LAKSHMI जी की उसने बहुत खातिर की। इससे LAKSHMI जी बहुत प्रसन्न हुई और साहूकार बहुत अमीर बन गया। हे LAKSHMI देवी, जैसे तुमने साहूकार की बेटी की चौकी स्वीकार की और बहुत सा धन दिया, वैसे ही सबको देना। दीपावली और पटाखे। दीपावली मनाने की यह परंपरा ढाई से तीन दशक पहले प्रदूषित होनी शुरू हुई, जो आज चरम पर है। हर साल दीपावली पर पटाखों की वजह से कई घटनाएं होती हैं, कई लोग आग का शिकार होते हैं। दीपावली दीपों का त्योहार है, न कि पटाखों का। आज के पटाखों की आवाज से तो शायद भगवान के कान भी कांपते होंगे। पटाखों से दूर रहें और अपने आसपास के लोगों को भी पटाखों से होने वाली हानियों के बारे में बताएं। इस दीपावली उजाला फैलाएं, न कि प्रदूषण। नारायण की भक्ति रस के लिए सब्सक्राइब करें ARYAVART, भारत का स्वाभिमान। हमारा सेवा भाव और संकल्प शक्ति है ARYAVART. आपके द्वारा बुक करी गई हर पूजन सेवा व सामग्री में से एक हिस्सा गौ सेवा में लगाया जाएगा, जिससे न केवल आपको सुख शांति मिलेगी, अपितु गौदान सदृश पुण्य की भी प्राप्ति होगी। दान असंख्य पापों को नष्ट कर देता है। दान ही धर्म का पूर्णत्व और उसका आभूषण है।